Hello guys, today we are going to discuss about area of quadrilateral. So first of all quadrilateral क्या होता है वो समझते हैं। डियर स्टूडेंट, अगर कोई भी शेप फोर साइड से बंद होती है उसको हम बोलते हैं क्वाड्रिलेटरल। ओके, तो अब हम देखते हैं एक जनरल क्वाड्रिलेटरल का एरिया कैसे फाइंड आउट किया जाता है वो सीखते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले हम एक जनरल क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ करते हैं। तो ये जो आपके सामने है शेप, वो स्टूडेंट एक जनरल क्वाड्रिलेटरल है और इसको नाम दे देता हूं मैं A B C and D. अब स्टूडेंट अगर बी और डी को ज्वाइन करते हैं तो इस क्वाड्रिलेटरल को दो पार्ट में डिवाइड करता है और दोनों ही पार्ट क्या है आपके ट्रायंगल है। तो इसका मतलब यह हुआ स्टूडेंट, अगर हम इन दोनों ट्रायंगल का एरिया फाइंड आउट करके ऐड कर दे तो हमें इस A B C D quadrilateral का एरिया मिल जाएगा। ओके, लेकिन अब हमारे पास इन दोनों ट्रायंगल का बेस तो सेम है परंतु इन दोनों की हाइट हमारे पास नहीं है, तो हम हाइट कंसीडर करते हैं। हम इस ए पॉइंट से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करते हैं। ओके स्टूडेंट, और इस परपेंडिकुलर लाइन को नाम दे देते हैं एच वन, अंडरस्टूड। और इस सी पॉइंट से एक और परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करते हैं जिसको मैं नाम देता हूं एच टू। इसका मतलब क्या हुआ कि भाई जो एच वन है वो बी डी के ऊपर क्या है परपेंडिकुलर, और जो एच टू है वो भी क्या है बी डी के ऊपर परपेंडिकुलर। अब आपको ध्यान से देखना पड़ेगा कि ये जो बी डी है वो इन दोनों ट्रायंगल का सेम बेस है। क्लियर? तो अब हम इन दोनों ट्रायंगल का एरिया आराम से फाइंड आउट कर लेंगे। तो सबसे पहले हम ट्रायंगल लेते हैं A D B. So area of triangle A D B. Dear student, किसी भी ट्रायंगल का एरिया आपको पता है one by two base into height. Clear? अब इस ट्रायंगल का बेस कौन सा होगा student? B D. So one by two B D into height क्या है, एच वन। इस ट्राइंगल की हाइट क्या है स्टूडेंट, एच वन। ओके, तो इस ट्राइंगल का एरिया हो गया one by two B D into H one. Now अब इसका एरिया निकालते हैं डी सी बी का। So area of triangle D C B is equal to one by two base, इसका भी बेस क्या होगा, बी डी इंटू हाइट क्या है इसकी, एच टू। Clear student? अब हम इस A B C D quadrilateral का एरिया फाइंड आउट करते हैं। So area of quadrilateral quadrilateral is equal to area of triangle A D B plus area of triangle D C B. Understood? तो A D B का एरिया क्या है स्टूडेंट हमारे पास, one by two one by two B D into H one plus इसका एरिया क्या है, one by two B D into H two. Understood? अब देखो स्टूडेंट दोनों में क्या कॉमन है, one by two into B D, ये हम कॉमन ले लेंगे। So one by two B D common लेंगे तो स्टूडेंट हमारे पास क्या रहेगा, H one plus H two. अब ये बी डी क्या स्टूडेंट हमारे पास बेस है, तो हम इस बेस को डी से रिप्रेजेंट करते हैं, one by two into D into H one plus H two. तो ये जनरल क्वाड्रिलेटरल का एरिया हो गया। और लास्ट में आपको पता है स्टूडेंट क्या लिखेंगे, स्क्वायर यूनिट। ओके स्टूडेंट, क्योंकि आपको पता है किसी भी शेप का एरिया स्क्वायर यूनिट से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो स्टूडेंट अब हम इस पे बेस्ड एक एग्जांपल लेते हैं ताकि हमारा कॉन्सेप्ट और अच्छे से डेवलप हो सके। ओके स्टूडेंट, चलो स्टूडेंट अब समझते हैं एग्जाम्पल को। एग्जाम्पल में क्या गिवन है, आपको बोला है कि पी एस क्यू ट्राइंगल में सिक्स सेंटीमीटर इस ट्राइंगल की हाइट है और एस आर क्यू में ये जो एट सेंटीमीटर है वो इस ट्राइंगल की हाइट है और दोनों का जो सेम बेस है उसकी लेंथ आपको दे रखी है twelve centimetre. Then find the area of quadrilateral P Q R S. So student we know that we know that Area of quadrilateral P Q R S is equal to one by two D into H one plus H two. Okay student, D का मीनिंग क्या हुआ, मैंने बताया था बेस होता है इन दोनों का, तो वन बाई टू बेस कितना है twelve centimetre into H one आपकी six centimetre and H two है एट सेंटीमीटर। अब ये टू से ट्वेल्व सिक्स टाइम कैंसिल हो गया, इंटू सिक्स प्लस एट आपका फोर्टीन, तो फोर्टीन सिक्स जा eighty four centimetre square. So area of quadrilateral P Q R S is eighty four centimetre square. Clear student?